क्वेश्चन नंबर वन, विकासवाद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? आपको लिए टाइमर होगा पांच सेकंड का, आंसर करना है पूरे क्वेश्चन का। स्पेंसर, डार्विन, हक्सले या फिर ग्रेगर मेंडल। बिल्कुल दोस्तों विकासवाद का प्रतिपादन याद रखिएगा दोस्तों, विकासवाद का प्रतिपादन किसने किया? तो डार्विन के द्वारा किया गया। ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है, डार्विन का विकासवाद। दूसरा क्वेश्चन देखिए हमारा क्या दोस्तों कि मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम जो है उसको क्या कहते हैं? जो मकड़ियां सिल्क प्रोड्यूस करती हैं उसका नाम क्या है? तसर रेशम, मूंगा रेशम, अहिंसा रेशम, नहीं, इसको देखिए बोलते हैं गाश्मीर, गाश्मीर रेशम बोलते हैं जो मकड़ियां उत्पादन करती हैं। तीसरा क्वेश्चन देखिए हमारा क्या दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा तना है? अदरक, सलजम, शकरकंद या फिर गाजर। तो आप बता सकते हैं आसानी से तना कौन सा है? अदरक, सलजम। जी हाँ दोस्तों, इन सभी ऑप्शनों में से आप बता सकते हैं कि अदरक एक तना है, जस्ट लाइक अ प्याज। और अदरक का उत्पादन भारत में सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है? तो आप मसालों का बगीचा के दोस्तों केरला, केरला में होता है। इसमें काजू का उत्पादन, काली मिर्च का उत्पादन, अदरक का उत्पादन, रबड़ का उत्पादन, इन सभी का उत्पादन, इलायची की तो बड़ी बड़ी पहाड़ियां हैं, इन सभी का उत्पादन पहले नंबर पे है। अगला क्वेश्चन देखिए तो क्वेश्चन हमारा क्या है, फोटोग्राफी में कौन सा अम्ल प्रयोग किया जाता है? एसिटिक अम्ल, ऑक्सैलिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल या फिर फार्मिक अम्ल। तो फोटोग्राफी में दोस्तों इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा, हम लोग ऑक्सैलिक अम्ल का इस्तेमाल करते हैं। किसका इस्तेमाल करते हैं? ऑक्सैलिक अम्ल का। फलों को पकाने के लिए इन सभी ऑप्शनों में से कमेंट करके बताइए किसका इस्तेमाल करते हैं। फार्मिक अम्ल दोस्तों चींटियों और बिच्छुओं के डंग में पाया जाता है। अगला देखिए क्वेश्चन, इसमें से, इनमें से इसे ना तो बनाया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है, वो क्या है? गति, शक्ति, वेग या फिर ऊर्जा। ना बना सकते हैं, बिल्कुल सही। इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा ये है आपका ऊर्जा। क्या है? ऊर्जा, डी इज राइट। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित हमलों में से किसको बेकिंग, सॉरी निम्नलिखित अम्ल है, यहाँ पे हमल हमला हो गया है, बेकिंग पाउडर के निर्माण में उपयोग किया जाता है। हमलों नहीं, अटैक नहीं, एसिड, अम्ल। तो बताना है आपको कौन सा है, बेंजोइक अम्ल, टार्टरिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बिल्कुल से दोस्तों इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा आपका टार्टरिक अम्ल is the right answer, option number B. देखिए सातवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा एक आरडीएक्स का अन्य नाम है? क्या है दोस्तों यहाँ पे? साइक्लोहेक्सीन, साइनाहाइड्रीन, साइक्लोनाइट या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा दोस्तों आरडीएक्स का एक अन्य नाम है, तो इसको बोलते हैं साइक्लोनाइट, ऑप्शन नंबर सी से जाएगा। आठवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या है, इंडियन गैस का एक मिश्रण होता है क्या? हमारा जो एलपीजी, अभी मैंने आपको बता रखा है पहले भी कि अगर गैस का रिसाव होता है तो उसमें मरकप्टम मिला जाता है कि पता चलता है भाई गैस लीक हो रहा है। इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ये ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है। अगला देखिए दोस्तों क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें गोबर गैस प्रणाली आविष्कार किया? गोबर गैस प्रणाली का आविष्कार किसने किया? J C Bose, H Khurana, doctor S V Desai या फिर सी वी रमन। बिल्कुल सही इस क्वेश्चन में हो जाएगा डॉक्टर एस वी देसाई के द्वारा दोस्तों खोजा गया गोबर गैस प्रणाली। आप लोग कमेंट करके बताना है गोबर गैस संयंत्र से कौन सी गैस निकलती है, फटाफट आप कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से उभयधर्मी प्रकृति का होता है क्या? N two S, S N O three, Z N O, Z N O इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। हाँ, zinc oxide is the right answer, option number इस क्वेश्चन में आ, आपका सी से जाएगा। अच्छा आप बताइए इन सभी ऑप्शनों में से हंसाने वाली गैस हम लोग इसे कहते हैं ना, बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है हंसाने वाली गैस। एंड आप लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल साइंस की ई बुक जो आप ले सकते हैं, Study In Hindi द्वारा बनाया गया ये बुक, इसमें आपको एक हज़ार ज़्यादा प्रश्न मिलेंगे और ये सभी प्रश्नों के डिटेल भी आपको दिए गए हैं जो स्पेशली फॉर Group D बनाया गया है। इस ई बुक PDF को डाउनलोड कर सकते हैं, link in the description box. Approximately सात से आठ हज़ार स्टूडेंट इस पर्टिकुलर PDF को ले चुके हैं, तो आप भी लेके रिवीजन करते रहिए, सारे क्वेश्चन इसके इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अच्छा सॉरी ये तो आपका जीके का था, ये तो बताना ही भूल गया मैं। आप जीके के भी 70 टॉपिक के ले सकते हैं। देखिए जितने भी टॉपिक यहाँ पे महत्वपूर्ण है उन सभी को मैंने कवर किया है। आप सिंपली इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ये तो मैक्सिमम लोगों ने ले लिया है। देखिए इसमें क्योंकि ये सभी में इंपॉर्टेंट, सभी जीके सभी में आता है, आपका Group D में आएगा, सीएचएसएल में आएगा, एमटीएस में आएगा, जीडी में आएगा, सीजीएल में आएगा, बैंक में आएगा, यूपीपी में आएगा। और जितने भी टॉपिक देखिए मैं एक बार पढ़ दूँ, परमाणु संयंत्र है, वन्यजीव अभ्यारण्य है, बाघों का अभ्यारण्य है, विश्व के धरोहर है, राष्ट्र संघ है, प्रमुख संस्थान है, प्रमुख झीलें हैं, सीमाएं हैं, मरुस्थल है, नृत्य है, अंतर्राष्ट्रीय दिवस है। देखिए जितने भी टॉपिक, इससे बाहर मुझे नहीं लगता कोई टॉपिक जाएगा, मैंने सब कुछ इसमें लपेट दिया है, तो आप ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका भी लिंक है, टॉपिक वाइज जीके की के ई बुक है ये। अगला देखिए क्वेश्चन, टेस्टिस में कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? थायरॉक्सिन, एस्ट्रोजन, इंसुलिन या फिर टेस्टोस्टेरोन। बिल्कुल सही, इस क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। देखिए testosterone is the right answer, option number D. अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या है, ऑक्टेन संख्या गुणवत्ता का मापन क्या है? पेट्रोल का मतलब ऑक्टेन संख्या से हम किसकी गुणवत्ता मापते हैं? पेट्रोल, सुगंधित तेल, केरोसिन या फिर खाद्य तेल होगा। तो ऑक्टेन संख्या से दोस्तों आप लोगों को पता होगा हम लोग पेट्रोल की शुद्धता को मापते हैं, माइलेज वगैरह, तो जितना शुद्ध रहेगा उतना बढ़िया रहेगा। असाधु जो कि अधातु ऑक्साइड आमतौर पर कैसे होते हैं? उभयधर्मी होते हैं, उदासीन होते हैं, क्षारीय होते हैं या फिर अम्लीय होते हैं। अधातु बोल रहा है तो यस दोस्तों इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा अधातु जो होते हैं वो होते हैं एसिडिक होते हैं, ठीक है। और मैंने आपको बताया था पीएच स्केल पे कौन एसिडिक होता है कौन अल्काइन होता है, तो जीरो से लेकर चौदह तक का स्केल होता है जिसमें सात से पहले वाले एसिडिक, इसके बाद वाले अल्काइन होते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन, कांसा निम्नलिखित में से किस मिश्र धातु से बनाया जाता है? अगर आपसे पूछा जाएगा कांसा जो इस्तेमाल होता है, तांबा था टीन, तांबा था लोहा, तांबा था जिंक। जी हाँ, इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा तांबा और टीन का। तांबा और टीन का क्या बनता है? इसका बनता है दोस्तों कांसा, तांबा और टीन का। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन दोस्तों पानी का शुद्धतम रूप कौन सा होता है? शुद्धतम रूप जिसका पीएच स्केल पे सेवन होता है, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन सेवन होता है, क्या होता है भाई? सबसे शुद्धतम रूप दोस्तों जो होता है पानी का वो होता है वर्षा का। जो रेनी वाटर होते हैं एक्चुअली वो हमारे एनवायरनमेंट में घुसता है तो बहुत सारे धूल धक्कड़ सब लेके गिरता है, इसलिए थोड़ा गंदा हो जाता है। लेकिन जो शुद्धतम होता है, आप आधा घंटा बाद जब बारिश चाप के हो जाएगा फिर आप उसको स्टोर करेंगे तो एकदम पूरा क्लीन सेव होता है। हमारे जो कण हैं उन सबको लेके आता है, इसलिए आपको अशुद्ध लगता है, लेकिन सबसे शुद्ध जो होता है वर्षा जल होता है और पीएच स्केल पे इसका पैमाना है सेवन, सेवन है। अगला देखिए क्वेश्चन, पानी का अणुभार कितना होता है? अट्ठारह, बीस, बाईस या फिर उनतीस। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट करके मुझे बताइए कि पानी का अणुभार इन सभी ऑप्शन में से आपको क्या लगता है, सभी लोगों को बताना है कमेंट करके। वैसे आप लोगों को पता है, <laughs> चलिए बताइएगा। अच्छा, जल में आसानी से घुलनशील कौन है?
कार्बन, नाइट्रोजन, अमोनिया या फिर आयोडीन, जो आसानी से घुलनशील घुल जाता है। तो इन सभी ऑप्शन में से दोस्तों हो जाएगा अमोनिया, जो कि कहीं ना कहीं बहुत आसानी से इन सभी ऑप्शनों में से घुलनशील है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको एक स्ट्रेंजर गैस कहते हैं, विचित्र गैस कहते हैं, स्ट्रेंजर गैस। तो नाइट्रस ऑक्साइड है, नियॉन है, आर्गन है या फिर या फिर या फिर जिनॉन है। जी हाँ दोस्तों, ये है आपका जिनॉन, जिसको हम लोग एक विचित्र गैस कहते हैं, स्ट्रेंजर गैस कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, फोटोग्राफी की प्लेट पर निम्नलिखित में से किसकी परत चढ़ाई जाती है? फोटोग्राफी की जो प्लेट होती है उस पर किसकी परत होती है? सल्फ्यूरिक एसिड, सिल्वर ब्रोमाइड। जी हाँ दोस्तों, याद रखेंगे इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा उसमें silver bromide, option number B से हो जाएगा। बीसवां क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा फलों के पकाने में बढ़ावा देता है? फलों को पकाने के लिए इसका स्पेशली इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका option number D, ethylene is the right answer. आप वैसे तो गाँव में देखें तो कार्बाइट ना, तो उसको कन्वर्ट कीजिए, बताइए कार्बाइट क्या है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, मीथेन गैस का उत्पादन करने वाला क्षेत्र कौन सा है? धान का खेत, मूंग मूंगफली का खेत, गेहूं का खेत या फिर कपास का खेत। जी हाँ, ये क्वेश्चन भी आपके परीक्षा में आ चुका है कि धान के खेत से क्या निकलता है, तो C H four methane gas निकलता है। दोस्तों आप सभी लोगों से गुजारिश है कि इस वीडियो को आप लोग लाइक जरूर कर देना। सभी लोग कर देते हैं I know, लेकिन बहुत सारे लोग नहीं करते हैं। प्लीज़ आप लोग लाइक कर दो, जिससे पता चलता रहे कि आपको कितने लोग क्लासेस अच्छी लगती हैं। एंड इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर किया करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके आप बेल बटन को ऑन किए रहेंगे तो सारे क्लासेस जितने भी आएंगे अपकमिंग आपको मिलते रहेंगे। अगला देखिए दोस्तों, छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही निम्नलिखित में से किसके अपघटन से प्राप्त होती है? छपाई में प्रयोग की जाने वाली स्याही निम्नलिखित में से किसके अपघटन से प्राप्त होती है? जी हाँ दोस्तों, इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा ये methane carbon, option number C methane carbon याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसको हम लोग क्या कहते हैं? एंटोमोलॉजी कहते हैं। यस दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसको हम लोग कहते हैं एंटोमोलॉजी, डायरेक्टली एंटोमोलॉजी, इसको वैज्ञानिक अध्ययन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए चौंतीस चौबीसवां क्वेश्चन, सहतूत का फल दोस्तों क्या कहलाता है? समाग, नट, साइकोनस या फिर सोरोसिस। सहतूत का फल, इसको देखिए हम लोग कहते हैं, ये भी प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा, इसको बोलते हैं हम लोग सोरोसिस बोलते हैं, याद रखेंगे क्या बोलते हैं इसको, सोरोसिस, ध्यान रखिएगा। अगला देखिए क्वेश्चन हमारा क्या है, शल्य क्रिया में आर्थ्रोप्लास्टी क्या है? आर्थ्रोप्लास्टी क्या है शल्य क्रिया में, क्या लगता है इस क्वेश्चन का आंसर? जी हाँ दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा, इसको देखिए बोलते हैं hip joint replacement, option number B hip joint replacement. अगला क्वेश्चन देखिए तो क्या है, फंक ने निम्नलिखित में से किसका आविष्कार किया था? फंक ने निम्नलिखित में से किसका, हार्मोन का, एंजाइम का, प्रोटीन का या फिर विटामिन का? जी हाँ दोस्तों, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, विटामिन का आविष्कार किया था, फंक के द्वारा किया गया था। ठीक है, आप लोगों को प्रोटीन का तो सबको पता है, ईटा पर नाचना आपसे नहीं, सॉरी प्रोटान, प्रोटीन नहीं, अच्छा प्रोटीन का खोज किसने किया था ये बताइए आपको कमेंट करके। हाँ, ईटा पर नाच तो आपको पता लग गया, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन। आप कमेंट करके बताना है कि प्रोटीन की खोज किसने की। अगला क्वेश्चन देखिए, भोजन के वर्ग में प्रति यूनिट कैलोरी मात्रा सर्वाधिक किसमें होती है?
विटामिन में, प्रोटीन में, कार्बोहाइड्रेट में या फिर वसा में? तो यस, इस क्वेश्चन में सही आंसर दोस्तों हो जाएगा आपका वसा, फैट में होती है। ऑप्शन नंबर डी is right, जिसकी जरूरत भी नहीं होती। इंस्टेंट एनर्जी के लिए हम लोग कार्बोहाइड्रेट चाहिए होता है। हमारे शरीर का देह निर्माण जो कहते हैं कि कौन होता है, तो प्रोटीन होता है। बाकी हमारे विटामिन इंटरनल पार्ट्स को जोड़ने, सही करने का काम करते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे क्या है, निम्नलिखित में से सर्वाधिक विटामिन सी किसमें पाया जाता है? मिर्च में, मटर में, मूली में या फिर गाजर में? ऐसा नहीं कि मिर्चा खा के आप सीसी करेंगे तो वही होगा। इस क्वेश्चन का फिलहाल राइट आंसर की बात करें तो विटामिन सी मिर्च में ही सबसे ज्यादा मात्रा में इन सभी ऑप्शन में पाया जाता है। गाजर में देखिए विटामिन ए प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित, निम्नलिखित विटामिन में से कौन सा शरीर के भंडारित नहीं होता है? वो आपको पेशाब के रास्ते निकल जाएगा, मतलब टिक, टिकने वाला ये नहीं है, कौन है? हाँ, इस क्वेश्चन में सही आंसर हो जाएगा आपका विटामिन सी। और कहीं ना कहीं खाना पकाते समय सबसे पहले नष्ट होता है, दूध में नहीं पाया जाता है, और विटामिन सी का भंडारण हमारे बॉडी में कहीं नहीं है, ठीक है, ये याद रखेंगे। इसीलिए देखिए अभी जो चल रहा है एंटीबॉडी रेडी करने के लिए, प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाने के लिए विटामिन सी की गोलियां आप चूसते रहिए, लिमसी वगैरह। तीसरा देखिए, पोलियो टीके की खोज किसने की, किसके द्वारा दोस्तों पोलियो टीके की खोज हो गई? Robert Koch, Edward Jenner, Alexander Fleming या फिर जोनास साल्क। बिल्कुल सही, पोलियो के टीके की खोज किसके द्वारा किया गया था? जोनास साल्क के द्वारा किया गया था। Option number D is right. बताइए आप कमेंट करके ये वाली क्लास कैसी लगी। डेली मैं आपको इसी प्रकार कुछ प्रश्नों को जो कि कहीं ना कहीं रिवाइज कराता रहता हूं। आपको मैं इसके लिए मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट दिखेगा, आप सिंपली यहाँ से सारे वीडियो देख सकते हैं। और इस वीडियो को आप लोग लाइक कीजिएगा, यहाँ तक देखें अगर आपको हेल्पफुल लगा, आगे भी चाहते हैं शेयर करते रहिए दोस्तों के साथ। चैनल पर हैं सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर लेंगे तो सारे क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलते रहेंगे।